नमस्कार मित्रों, 31 अक्टूबर भारत के इतियास में काफी परसीति थी है, काफी महत्पुर्ति थी है, क्योंकि इस तिति को सरदाव बल्लव भाई पटेल का जनम दिवस है, और साथ-साथ एक घटना जो हमारे प्रधानमंत्री, बुद्पूत प्रधानमंत्री इंद्राग अधि का सही दिवस भी है, 31 अक्टूबर 1984 को उनके अंगर अक्षकों ने उनकी खत्या कर दी, और यह उस समय की बात है, जब पूरे विश्व में दो महिलाओं की बहुत चर्चा हो रही थी, और वो थी एक भारत की अपने परधानमंत्री इंद्रागाधी, और बृटेन की परधानमंत्री मारगेट थेर्चर, दोनों परधानमंत्रियों को लौह महिला के रूप में जाना जाता है, और इस नवंबर 1917 को एलहाबाद में जवाहलल नेहरू और कमला नेहरू के पुत्री के रूप में इनका जनम हुआ, और जोकी परिवार में राजनीतिक महल सुरू से ही था, इसलिए इन पर भी उसका परभाव पड़ा या इनका अनभव मिला, प्रारमभिक सिख्छा इनकी इलहाबाद से ही हुई, लेकिन बाद में फिर सांती निकेतन में भी गई, वहां भी इनकी सिख्छा दिख्छा हुई, और अपने प्राधिक जीवन में पढ़ने में भी इनका काफी अच्छा रहा और यह अच्छा करती रही, जब राजनीतिक शेत्र में तो बाद में ही आई, क्रोंकि उस समय जब राजनीतिक में आई जी समय भारत में कांग्रेस के प्रधान मंत्री जिनकी असामाईक मिर्त्य हो गई थ कि हलाल भादर सास्त्री उस समय एक कर सकते हैं कि सुन्न की स्थिति आ गई थी और उस समय में प्रधान मंत्री बनाया गया, पुना चुनाव हुआ, उस चुनाव में भारी मुहमत से जीती, और उनीशा सण सट से 1770 तक चुनाव में जितकर पन्धान मंत्री के पत्पर रही है उनीशा को सट अशी तक वो सट्री अशी का बाद पुनाव हुआ, उस चुनाव में महरी महमत से जीती, पाटिकर तक पन्हान मंतिरी रही हुआ और कहा जाता है कि राजनितिक सुजबुज इनके शुरू से ही थी क्योंकि जब इनकी उम्र दस साल की थी उसमय अपने उम्र की लोग बच्चों के साथ उन्होंने एक सेना की अस्थापना की तिजिस सेना का नाम बांदी सेना कि अपरेशन बुलू स्टार कि से चुब्ध उनके दो अम्रक्षपों ने एक तीस अक्टूबर उनी सचवरासी को उनके निवास अस्थान में ही उनकी हत्या करती है कि इस महान विभुती का भारत में बहुत बड़ा युगदान रहा है यह हम कह सकते हैं कि जब भारत विकास कर रहा था उस समय में इन्हें साथ संथ करने का मौका मिया और इनके मुख्य कार्यों में अगर हम याद कर सकते हैं तो बैंको करास्टी करन प्रिभी पर्स का खत्म करना हरित करांथी फिर बंगलादेश का उदय में युगदान अधिश्यत्रों में का इतिहांस बहुत ही वहत्पूर रहा है और हम सब भारती याद्वी करते हैं लेकिन इस दिपक का अंतिम दिन 31 अक्टूबर 1984 था जो पूरे भारत बर्स ही नहीं बलकि भारती अउप महादीब और पूरे विश्य के लोग इस घटना को सुनकर दुख्यूए आश्चर चकित हो गें तो ऐसे भारत के महान विक्तित वाले इंद्रा गांधी को सत्सत्नमन सतनमन